नमस्कार विद्यारतियों अनिवारे हिंदी की कक्षा में आप सभी विद्यारतियों का हर्दिक स्वागत है। हम चर्चा कर रहे थे अनिवारे हिंदी के गद्य भाग। उसके तीसरे पाठ राम रक्ष बैनी पूरी और उनका निभन्द गेहु बनाम गुलाब। इस पर हम पूर्ण में चर्चाएं कर चुके हैं और यह जो हमारी चर्चा है यह इस पाठ के जितने भी प्रशन हो सकते हैं। उन सब प्रशनों को यहां पर आपके सामने प्रस्तुत किया गया है। प्रशन हमने अधिक्तम प्रशन रखे हैं आपके सामने जिससे कि यह पाठ जो निभन्द है केहु बनाम गुलाब। और रामरक्ष बैनिपुरी के जीवन और साहिती यात्रा और योगदान से सम्मंदित हर चीज एक बार फिर आपके सामने हो और आपको अधिक से अधिक इस पाठ के बारे में जानकारी प्राप्त हो सके। तो चलिए देखते हैं। पहला प्रेशन है गेहु बनाम गुलाब किस सेली का निभन्द है। द्वारा संपादित पत्र पत्रिकाओं के नाम बताईए। और जो अगला प्रेशन है रामरक्ष बैनिपुरी के निभन्द संग्रहों के नाम बताईए। और पांचुवा प्रेशने रामरक्स बेनिपुरी द्वारा राचित रेखाचित्र और संस्मन के नाम का नाम बताई है तो उत्तर ये आपके सामने है पहला प्रेशन है उसका उत्तर होगा गद्दे गीत शेली या प्रतिकात्मक शेली रामरक्स बेनिपुरी ने अधिकतर निबंद प्रतिकात्मक रूप में लिखे है जैसे गेहू बनाम गुलाब में भी गेहू और गुलाब प्रतिकात्मक शब्द है दूसरे प्रेशन का उत्तर है ललित निबंद यानि कि गेहु बनाम गुलाब एक ललित कोटी का निबंद है तीसरा प्रेशन है कि रामरक्ष बेनिपुरी द्वारा संपादित पत्र पत्रिकाओं के नाम तो वो है तरुन भारत, किशान मित्र, बालक, युवक, कर्मवीर, जन्ता, हिमाले, नई धारा आदि पत्र-पत्रिकाओं का संपादन उन्होंने किया और रामरक्ष बेनिपुरी को पत्रकारिता के इधिहास में या कहें कि पत्रकारिता के ख्षेतर में एक युग निर्माता पत्रकार के रूप में जाना जाता है उन्होंने हिंदी पत्रकारिता को एक नई दिशा दी जिसमें राष्ट्रे और सामजिक जेतना नहीं धर रामप्रक्ष बैनिपुरी के निबंद संग्रहों के नाम लिखिए तो उत्तर होगा गेहूं और गुलाब ठीक है दूसरा है माटी की मूर्थे वंदेवानी विनाय को मशा ये उनके निबंद संग्रह है आपको इन संग्रहों के नाम कहानी के नाम से भी मिल सकते हैं क्योंकि इन्होंने जो निबंद लिखे हैं वो संस्परन की भाती भी है रेखाचितर की भाती भी है कई सारी शेलिय इन में आकरके मिल गई है इसलिए जब यह पूछा जाएगा कि रामप्रक्स बेनी पूरी ने कौन-कौन सी रेखाचितर लिखे है तो इन संग्रहों की नाम भी आपके सामदे वहाँ पर हुगी रामप्रक्स बेनी पूरी द्वारा राचितर लिखाचितर लिखे है तो देखिए माठी की मूर्ते लाल्टार, जनजीरे और दीवारे, मील के पत्थर अगले दूसरा प्रस्ण है रामरक्ष बेनीपुरी के उपन्यास का नाम बताईए तो उत्तर होगा पतितों के देश में दूसरा प्रस्ण है रामरक्ष बेनीपुरी ने किस प्रकार के निबंद लिखे है तो भावात्मक, संस्प्रनात्मक, प्रतिकात्मक अगला प्रशने गेहु बनाम गुलाब निबंद में गेहु किसका प्रतीक है उत्तर होगा श्रम का प्रतीक है यहाँ पर यह ध्यन देने की बात है कि गेहु बनाम गुलाब निबंद में यह जो दो शब्द है ये इन में प्रतिकात्मक विश्तार है कि गेहु को कहीं श्रम का प्रतीक माना गया है कहीं भोतिकता का प्रतीक माना गया है तो यहाँ पर अगर भोतिकता आता है तो वो अभी उत्तर मानने होगा पर यहां पर हम मानते हैं कि गेहुं प्रारम्विक तोर पर श्रम का प्रतीक है, मेनत का प्रतीक है, शारिविक श्रम का प्रतीक है अगला प्रेशने गेहुं और गुलाब के बीच आवश्यक है निबंद के आधार पर हम कह सकते हैं कि लेखक ने माना है कि गेहू और गुलाब में संतुलन आवश्यक है यानि कि भोतिक जीवन और आध्यात्मिक जीवन शारीरिक बल और मानशिक बल जीवन में इन दोनों का सामन जैसे आवश्यक है हर जगह शारिरिक बल काम नहीं करता और हर जगह मानसिक बल काम नहीं करता लेकिन फिर भी लेखक का जो देशे है वो यह है कि व्यक्ति के अंदर कम से भी कम सांस्कृतिक चेतना मनुवरत्यों का उन्नेयन तो होना ही चाहिए इसलिए लेखक की यह मान कर चलते हैं कि जीवन म में शारिलिक बल मानसिक बल नैतिक बल इन सब का सामन जिस्य होना जरूरी है अगला प्रेस्ण है मैदान जोते जा रहे हैं बाग उजाड़े जा रहे हैं किस के लिए तो उत्तर होगा गेहू के लिए अगला प्रेस्ण है गेहू बनां गुलाब निबन में गुलाब किस का प्रतीक है तो उत्तर होगा विलास का या कि मानसिक वरत्तियों का अगला प्रशने किस से हमारा मानस तरप्त होता है तो उत्तर होगा गुलाब से मानों को मानों किस ने बनाया उत्तर होगा गुलाब ने कहने का ताथ परिया कि शारीरिक बल पस्वों में होता है शारीरिक भूख पस्वों में भी होती है लेकिन अपने मानस का, अपनी मानसिक्ता का, अपनी मनोवरत्यों का विकास करने की जो ललक होती है वो केवल इंसान में ही होती है इसलिए कहा गया है कि मानों को मानों, इंसान को इंसान बनाने का काम है वह गुलाब ने किया अर्थात उसकी मनुवरत्यों के विकास ने किया है अगला प्रशनें भरी जवानी में कौन सिस्कियां ले रहा है तो पाठ खे आधर पर जैसा कि पाठ में प्रसंग आया है गुलाब अगला प्रस्ने किसको महत देने के चकर में मानव अपनी सांती खो रहा है उत्तर होगा गेहूं को या थी भोतिक्ता को अगला प्रस्ने है अब नए मानों की नई आकंशा हो निबंद के अमसार नए मानों की नई आकंशा क्या होना चाहिए तो उत्तर होगा गुलाब की संस्कृति का पल्लवन होना तो देखें गेहु पर गुलाब की विजे यानि कि सारेलिक बल पर मान्सिक बल की विजे होना चाहिए मान्सिक रूप से व्यक्ति को स्वस्त होना चाहिए सांस्कृतिक जीवन की द्रश्टी से व्यक्ति को सशक्त होना चाहिए मनों भावों में का विकास होना चाहिए मनों भावों में किसी भी प्रकार का विकार न हो ऐसा मानस ऐसा व्यक्तित्तु बनना चाहिए तो इस निवंद में लेखक की जो आकांशा है वो यह है कि गेहूं पर गुलाब की विज़े होना चाहिए, शरीर पर मन की विज़े होना चाहिए, भोतिकता पर अध्यात्मिकता की विज़े होना चाहिए अगला प्रेशने देश को आजादी मिलने पर गुलाब किसका परतीक बन गया तो यह है स्वाधिमता का परतीक, अगला प्रेशने अब परतीक बन गया है हड़ी तोड़ने वाले, थकाने वाले, उबाने वाले, नारकिये यंत्रनाई देने वाले, श्रम का, किसके लिए कहा गया है अर्थात अब गेहूं उत्तर होगा गेहूं के लिए गेहूं अब एक प्रकार से केवल पोशन तक सिमित रहा नहीं रहा वो एसे श्रम का प्रतीक बन गया है जो ठकाने वाला है उबाने वाला है नर्ग समान यंत्र ना देने वाला है भूग मिटाने वाला नहीं रहा अगला प्रश्ण है गेहु बनाम गुलाब निबंद के अंसार प्रतम संगीत का स्वर कब गुंजा उत्तर होगा गेहु को उखल में कूटने और चक्की में कूटने फीशने के समेही संगीत का प्रारंब हो गया था अगला प्रशन है प्राचिन काल में से उपवाश, वरत, तपश्या, आदी उसी चेश्टा की भिन भिन रूप हैं। की व्यक्ति अपनी मनो व्रतियों को बल प्रदान करें। और इसलिए उसी संकल्प भहुना के साथ व्रत उपवास आदी किये जाते हैं। अगला प्रशन है गेहुं बहुत दिनों तक हमें किसका गुलाम बना कर रखना चाहेगा। अगला प्रशन है गेहुं पेट की खुदा को सांत करते हैं। किसकी खुदा जागरत करता हैं। तो उत्तर होगा वासनाओ की। अगला जो प्रशन है देखिए। लेखक ने इंद्रियों का सयमन और व्रतियों के उन्नयन में से किसको अधिक सही माना है। तो उत्तर होगा व्रतियों के उन्नयन को। यानि कि वरत्यों को ही उपर की ओर ले जाओ, वरत्यों को ही बलिष्ट बनाओ, सैयम से विकार उत्पन होते हैं अगला प्रशन है, निबंद के अंसार किसकी किस पर प्रभुता स्थापित होना चाहिए, सरीर पर मानस की और गेहुं पर गुलाब की व्रत्यों को वस्मे करने के लिए मनुविग्यान क्या उपाई बतलाता है उत्तर होगा इंद्रियों का सह्यमन व व्रत्यों का उन्नयन अगला प्रशने गेहु और गुलाब में लेखक संतुलन इस्थापित करना क्यों चाहता है क्योंकि लेखक इसलिए संतुलन इस्थापित करना चाहता है ये मानों सुखी और आनंद पूर्वक रहे या सानंद रहे अगला प्रस्ण है हमारे रिशी मुनी क्या उपदेश देती आये है तो उत्तर होगा सैयम का विज्ञान ने गेहु के बारे में क्या बतलाया है उत्तर होगा विज्ञान ने गेहु के बारे में बताया है कि प्रत्वी और आकास के कुछ तत्वन एक विशेश प्रक्रिया से पोदे की बालियां संग्रहित करके गेहु बनाते हैं यानि कि विज्ञाने गेवों के बनने की प्रक्रिया को समझाया है अगला जो प्रश्न है इसके स्रम के साथ संगीत बंदा हुआ था और संगीत के साथ स्रम इस पंक्ति का क्या आश्य है यह पंक्ति निबंद से ली गई है और इसका जो सामाने सा आर्थ है वो यह है कि जो प यही भाव इस पंक्ती में दिखाया गया है। देखें इस पंक्ती का भाव यह है कि जब मानव के जीवन में गेहु और गुलाब का संतुलन रहा तब तक कमाता हुआ गाता था और गाता हुआ कमाता था। इस प्रकार स्रम और संगीत दोनों एक साथ मिले विये थे यह जीवन में संतुलन की इस्तिति का एक उधारण है अगला प्रशने गेहू और मानव शरीर में क्या संबंध है अगला प्रशने व्रतियों के उन्नेयन से लिखा का क्या आश्य है तो उत्तर होगा व्रतियों के उन्नेयन का आश्य है कि हमें कामनाओं को स्थूल वासनाओं के क्षेत्र से उपर उठा कर सुक्स्म भावनाओं की और प्रवर्त करना चाहिए यानि कि हमें व्रत्तियों को उपर की ओर उर्द्व मुखी बनाना चाहिए जिससे कि हमारे व्यक्तित्व का विकास हो सके और फिर शारीरिक आकर्षन हमें लुभा नहीं सकता किसके लिए मेदान जोते जा रहे हैं बाग उजाडे जा रहे हैं प्रस्ण पूरू में भी आ चुका है गेहु के लिए अगला जो प्रश्ण है गुलाब की दुनिया से लेखक का क्या तात परे है तो उत्तर होगा मानस का संसार यानि की मन का संसार मनों रत्तियों का संसार अगला प्रश्ण है देखिए जब तक मानों के जीवन में गेमों और गुलाब का संतुलन रहता है तो जीवन केशा रहता है तो उत्तर होगा सुखी और शानंद यानि सुख पूरवक और आनंद पूरवक रहता है जब इन दोनों चीजों का संतुलन रहता है तो व्यक्ति, समाज, सब्धेता सब सुखी रहते हैं अगला प्रशने प्रचुर्ता में भी राक्षास्ता ना आवे इसके लिए क्या उपाई है यानि कि अधिक भोतिक वस्तों का संग्रह हो जाता है व्यक्ति अधिक संपन हो जाता है तो उसमें राक्षास्ता का सहज अंकुरान होने लगता है तो इसके लिए क्या करना चाहिए लेखक ने बताया है कि प्रचुर्ता में भी राक्षास्ता ना आवे इसके लिए क्या उपाए है तो व्रत्तियों का संतुलन और इंद्रियों का सहियमन अगर इन दोनों का अभ्यास किया जाए तो प्रचुर्ता कितनी भी हो वो मानों कल्यान में लगेगी व्यक्ति के अहम के विकास में नहीं अगला प्रच्ने रामरक्ष बेनिपुर का जन्म कब और कहां हुआ था तो उत्तर होगा सन 1902 इश्वी बेनिपुर गाउं मुझःपर पुर बिहार में और इसी गाउं के आधार पर अपने गाउं के आधार पर इहुआ अपने नाम के पीछे बेनिपुरी शब्द लगाया है अगला प्रच्ने है अब वो दुनिया आने वाली है जिसे हम गुलाब की दुनिया कहेंगे लेखक किस की बात कर रहा है तो उत्तर होगा शारीरिक आविश्यक्ताओं के बंधन से मुक्ति और मानों संतुष्टी मानसिक विकास गुलाब की संस्कृति के स्वचंद वातावरान के आगमन की बात कर रहा है यहनकि गुलाब की दुनिया का मतलब है शारीरिक बंधनों से मुक्ति शारीरिक आकर्षन स सारेविक मोह से मुक्ति अगला जो प्रेश्ण है गेहूं की दुनिया से क्या तात परे है तो गेहूं की दुनिया से तात परे है भोतिकता की दुनिया जिसकी तरफ आज लोग भाग रहे हैं दोल रहे हैं क्या प्रचुरता मनुश्य को शुक और शांती दे सकती है नहीं दे उत्तर होगा नहीं दे सकती क्योंकि प्रचुर मात्रा किसी भीची भूतिकता की प्रचुरता अगर आ जाएगी तो व्यक्ति में वास्नाओं का जागरण होगा व्यक्ति में अहम का जागरण होगा इसलिए वह शुक और सांती नहीं दे सकती अगला प्रशन है मानव शरीर में पेट का स्थान खाली जगर है रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए उत्तर होगा नीचे गुलाब की दुनिया किसकी प्रतीक है तो यह है मानस की प्रतीक है मन की प्रतीक है मन व्रतियों की प्रतीक है व्यक्ति के भावनात्मक संसार की प्रती आगे देखिए लेखक के अंसार आने वाली दुनिया को हम कौन सी दुनिया कहेंगे तो लेखक के अंसार गुलाब की दुनिया अर्था भावात्मक्त और सांस्कृतिक दुनिया कहेंगे लेखक की बहुना है लेखक का मानना है कि एसी दुनिया आने वाली है उसका विकास हो उसकी आहट हो रही है आगला प्रश्ने इंद्रिये सैयमन और व्रत्यों का उन्ययन से लिखका क्या तात्पर है तो उत्तर होगा इंद्रिये सैयमन अर्थात इंद्रियों पर नियंत्रन और व्रत्तियों का उन्नेयन अर्था तो व्रत्तियों मनो व्रत्तियों को उर्द्व मुखी बनाना या करना उनको उच्छ तर्थ पर ले जाना अगला प्रशने इसका साउला दिन में गाई चराता था रात में राश रच चाता था किसके लिए कहा गया है या साउला सब्द किसके लिए कहा गया है तो उत्तर होगा भगवान स्री क्रशन के लिए जो कि दिन में गाई चराते थे और रात में राश रचाते थे यानि कि जीवन में गेहों और गुलाब दोनों की उपस्तिती थी बराबर मेदान जोते जा रहे हैं, बाग उजाडे जा रहे हैं, ये सब किस के लिए किया जा रहा है, तो उत्तर होगा गेहों के लिए अगला प्रस्ने मानों को मानों किसने बनाया तो उत्तर होगा मानस की भावातमक, मानसिक और सांस्कृतिक प्रवर्थियों और शक्तियों ने अगर यह सक्तियां नहों तो वह भी मनुसे एक तरह से पसुतुले ही रहेगा अगला प्रस्ने लेखक के अनुसार आने वाली दुनिया को हम कौन सी दुनिया कहेंगे तो ये गुलाब की दुनिया होगी अर्था भावात्मक, सांस्कृतिक, प्रवर्तिया, मान्शिक, सक्तियों के उन्नेयन की दुनिया होगी आप गुलाब गेहों पर विजे प्राप्त करें, से लेखका क्या ताद करें तो उत्तर हो गा अब समय है जब मनुस्य अपनी भूख और प्यास भोतिक सुक्षाध्यों की समण्भद्धि से सुक प्राप्त होने की कल्पना को त्याद कर मानसिक सुक शांति को प्राप्त करने का प्रयाश करें नमीनी करन द्वारा भोतिक व्रत्तियों वो सारीरिक व्रत्तियों पर विजय प्राप्त करें और व्यक्ति नेतिक द्रश्टी से उन्नत हो विक्षित हो उसका नेतिक बल मजबूत हो अगला प्राशन है लेखक ने राक्षस्ता किसे कहा है तो उत्तर होगा उन दूशित मानसिक्ता व्रत्यों वाले लोगों को जो दूसरों की बहु बेटियों पर बुरी नजर रखते है गरीबों का सोशन करते हैं न खाने योग्य पदार्तों का सेवन करते हैं संपन होते हुए भी अधिक पाने की लालसा से ग्रशित है भोतिक संपनता भे भी मानसिक दरिद्रता वाले लोगों के लिए कहा है अगला जो प्राशन है वो देखे पेट की अगनी अर्थात भूग सांत होने पर मनुसे किस ओर आकर्शित होता है तो वह है पेट की भूग सांत हो जाने पर मनुसे प्रकर्ति के अनुरूप सौंधरे की ओर आकर्शित हुआ अर्थात मानसिक वह आध्यात्मिक सांस्कृतिक जीवन की ओर आकर्शित हुआ उसकी ओर उद्यत हुआ उस बहुतिक्ता पर विजय प्राप्त करने की राध्यात्मिक क्षेत्र में विच्रन करने की आरंब में मनुसे भूग शांत करने के लिए गेहूं की आवशक्ता को महत्यु देता था लेकिन भूग मिटाना ही उसका उद्देशे नहीं रहा व्रत उपवास और तपश्या जैसे हनेक प्रयासों को अपना कर अपनी शारीरी की इच्छाओं पर विजय प्राप्त करने की चेश्टा भी मानों की रही है अगला प्रस्ने पिंड चुडाने से क्या तात्परे है इसने बंद में एक स्तान पर आया है कि पिंड चुडाना अर्था पिंड चुडाने का मतलब चुडाना चुटकारा पाना अगला प्रस्ने कौन सी बात हस्ता मलकवत के समान कभ सिद्ध हो कर रहीगी तथा इसमें विज्ञान का क्या युगदान रहेगा ये कौन सी बात हस्ता मलकवत के समान होकर रहेगी तो उत्तर होगा मनुष्य के जीवन में गेहु से अधिक गुलाब की उप्यूगिता है निबंद में लेखक ने इस बात को प्रमानित किया है बहुतिक आवस्यक्ताओं से अधिक मानसिक त्रप्ति की आवस्यक्ता है एकन एक दिन ये बात आवस्य सिद्ध हो कर रहेगी जब मनुष्य का ध्यान गेहु अर्था बहुतिक संचाद्नों को जुटाने से होने वाले कस्टों की और जाएगा ये बात शिद्ध हो जाएगी इसके लिए विज्ञान को सरजन सील बनना होगा उसे जीवन की समस्याओं पर ध्यान देना होगा तब कहीं जाकर मनुष्य तब कहीं जाकर गेहु और गुलाब की इस्तिती सहज उपलग्धो पाईगी क्योंकि लेखक का मानना है कि विज्ञान भी अपने पत्वर नहीं चल रहा है वह भी मानों का एक तरह से संहार कांड लिख रहा है वह एक प्रकार से विनास की ओर बढ़ रहा है उसका मान भी उप्योग नहीं हो रहा है लेखक के लेखक निबंद में आगे यह भी करते हैं कि विज्यान ने अपने आप में परिवर्थन किया है और वो अब श्रजनात्मक भूमिका निबाएगे वर्थमान में किसकी दुनिया समाप्त होने के गार पर है तो उत्तर होगा वर्थमान में गेहों की अर्थात भूतिक्ता के दुनिया समाप्त होने वाली है मनुष्यनिक स्वार्तवस जिस भूतिक्ता को अपनाया उसीने आर्थिक और राजनितिक रूप से उस पर राज्य कर आप्रारंब कर दिया और उसका सोशन करने लगी किन्तो अब ये भोतिकतावादी द्रश्टी संसार से नस्त होने वाली है और जल्दी ही नए युग का आरंब होने वाला है सांसक्रतिक युग का आरंभ होने वाला है म्यनोरत्यों की विकाष का युग आरंभ होने वाला है व्यकति, मानसिक और नैतिक तोर पर मजबूत होगा दरढ होगा एसा युग आने वाला है अगला जो प्रेश्न है वहें न durability का आरंभ से लिखा का क्या तात्पर है इस यूग में मानवता पर पड़ा हुआ गेहों का मोटा आवरन हट जाएगा आर्था भोतिकता का जो आवरन है वो हट जाएगा और मानव जीवन संगीत मैं होकर संगीत न्रत्य और आनंद से मचल उठेगा। यह यूग संस्कृति का यूग होगा यह रंगों सुगंदों और सोंदरे का संसार होगा कभी की एसी कलपना है। अगला जो प्रसने एंद्रियों के संयमन और व्रत्यों के उन्नेयन से आप क्या समझते हैं। यह क्यों जरूरी है अंतर का भी विशलेशन कीजिए। तो उत्तर होगा इंद्रिय सैयम से तातपरे है अपनी इंद्रियों पर नियंतरन करना पाना और व्रत्तियों का उन्नेयन का अर्थ है अपने आचरन को उन्नत बनाना अपनी व्रत्तियों को उपर की ओर उठाना अर्थात अपने नेतिक बल का विकास करना अर्थात इंद्रि को कोई चोट अत्वा नुक्सान नहीं पहुँचे इंद्रिये सहयम द्वारा मनुस्य की को अपनी द्रस्टी दुष्ट प्रवर्तियों पर नियंत्रन रखने में सहयोग मिलता है इंद्रियों पर सहयम रखना सबसे बड़ा कठिन कारे हैं बड़े बड़े रिशी मुनी भी अपनी इंद्रियों को काबू में रखने में अशफल रहे हैं और उनकी तबश्या भंग हो गई अत्वा इंद्रिये सहयम से अच्छा उपाई है अपनी व्रतियों को उर्दु मुकी बनाना उनकी दिशा बदलना मन में इस्तित व्रतियों को एशी दिशा में ले चलना जि अगला प्रशने रामरक्ष लेहने पुरी का प्रसिद्ध उपन्यास किस विशे पर आधारीत है। उपन्यास है उनका पतितों के देश में। वो उपन्यास उनके जेल जीवन पर आधारीत है। राम्रक्ष बेनिपूरी की प्रसिद रचना माटी की मूर्ते किस विधा पर आधारित है तो उत्तर होगा रेखा चित्र है निभंद संग्र है चोंकि कई रचनाई ऐसी होती है जो रेखा चित्र होते हुए भी संस्मरन होती है संस्मरन सेले में लिखी गई होती है और निभं द्वारा कौन सा पुरुषकार दिया जाता है तो इसका उत्तर हुगा उनके सम्मान में धिहर सरकार द्वारा वार्शिक अखिल भारतिय राम्रक्ष बैनिपुरी पुरुषकार दिया जाता है अगला प्रस्न है भारतिय डाक सेवा द्वारा राम रक्स बैनीपुरी के सम्मान में भारत का भासाई स्वार्धर बनाने हेतू भारतिय संग के हिंदी को राष्ट्र भासा अपनाने की अर्ध सती में या इसके उपलक्ष में डाक टिकटों का एक संग्रहर कब जारी किया गया था तो इसका उत्तर होगा 1999 अगला प्रस्न है रामरक्ष बेनिपुरि को बिहार हिंदी साही ते संबलन के संसतापकों में अगरणी माना जाता है बेनिपुरी जी इसके महमंत्री कब से कब तक रहे है तो उत्तर होगा सन 1946 से 1950 तक question number 67 है रामरक्ष बेनिपुरी की रचनाई जैप्रकाश, नैत्रदान, सीता कीमा, विजेता, मेल के पत्थर, गेहु और गुलाब किस विशे से सम्बंदित है तो उत्तर होगा साहित्यकारों के सम्मान से सम्मान दित उन्होंने साहित्यकारों के सम्मान में काफी कुछ लिखा है और इस रूप में रामरक्ष बेनिपुरी की ख्याती है और उन्होंने सेक्ष्पियर तक भी लिखा है कि साहित्यकारों का समाज में सम्मान होना चाहिए क्योंकि वह जो भी समाज को देता है वह निश्वार्त भाव से देता है और एसे महन विचारों का महन धार्षिनिक साहित्यकारों का समाज में सम्मान होना चाहिए इस संदर्ग में उन्होंने ये रचनाय लिखी है अगला प्रस्ने गेहु और गुलाब निबंद संग्रह में संकलित निबंद किस प्रकार के निबंद है तो उत्तर होगा प्रतिकात्मक निबंद है लगबद आपकी प्रस्नी यहां पर शमापत होते हैं आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद अगली जो चर्चा करेंगे वह वैसे यह पार्ट इस पार्ट पर सारी चर्चाएं हो चुकी है इसमें हमने कुछ भी नहीं जोड़ा है लेकिन एक जो चर्चा है वह संपूर पार्ट पर करेंगे वह पूरे पार्ट को एक ही चर्चा में खत्म करेंगे और वह सार संक्षेप से संबंदित होगा कि रामरक्ष ब्यानिपुर कोन है उनकी रचनाई कोन कोन सी है और उनका जो निबंद है गेहु बनाम गुलाब उसका बीज भाव क्या है और जो अन्य महत्पुन प्रश्ण है उनको इस चर्चा में शामिल करेंगे धन्यवाद